Welcome to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे Daikin के बेस्ट मॉडल जो है twenty twenty one latest model है Daikin की तरफ से, F T K F fifty. ये देखिए, ये one point five ton five star inverter A C है जिसकी I S E E R ratio five point three three है और cooling capacity five thousand two hundred eighty है। अगर हम इसकी electricity consumption units per year देखेंगे वह है सेवन हंड्रेड सिक्सटी सेवन। इस एसी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसकी लुक्स। अगर हम इसकी लुक्स देखेंगे वो बहुत ही आपको प्रीमियम दिखेंगे। ये देखिए, अगर हम इसकी वारंटी पे बात करते हैं, कम Daikin कंपनी इस टाइम आपको पाँच साल पीसीबी पे वारंटी दे रही है, दस साल कंप्रेसर पे वारंटी दे रही है। अगर हम अगर हम इसके फीचर्स की बात करें, इसमें आपको फोर वे स्विंग मिलती है, up down and left right. इसमें आपको डबल फ्लैप मिलते हैं जिसका ये बेनिफिट है कि हवा की कटाई बढ़िया होती है और नॉइस लेवल कम हो जाता है। उसके बाद इस इसमें आपको इकोनो मोड मिलता है, कोंडा एयर फ्लो मिलता है, पावर चिल का ऑप्शन और latest gas R thirty two eco friendly मिलती है। ये एसी चौवन डिग्री तक वर्क करने पे डिज़ाइन किया गया है। इंडोर क्वाइट ऑपरेशन मिलता है कि इसका इंडोर बहुत ही क्वाइट है। अगर हम इसके एयर थ्रो की बात करेंगे वो है अठारह मीटर्स तक। अगर आप इसका एयर थ्रो देखेंगे तो वो बहुत ही बढ़िया है। अगर हम आप पूछें, इसमें आपको हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉइल मिलती हैं और ये A C one thirty two two seventy तक वर्क करता है विदाउट स्टेबलाइज़र। इसमें एक ड्रॉबैक है कि इसको इसमें आपको डिस्प्ले नहीं मिलती। अगर आपको डिस्प्ले चाहिए तो आपको इससे ऊपर वाले मॉडल पे जाना पड़ेगा जो है J T K J fifty. इसमें आपको P M two point five air filter मिलता है और टाइटेनियम कोटेड कॉइल्स मिलती है, जिसका ये बेनिफिट है कि आपकी कॉइल्स हमेशा क्रोजन फ्री रहेंगी। अगर हम इसके और भी बात करें स्पेसिफिकेशंस की तो मैं आपको दिखा देता हूँ। इसकी जो मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी है वो है six point zero mean six thousand watt. इसका ये बेनिफिट है अगर आपकी गर्मी बढ़ती है ये अपनी कूलिंग कैपेसिटी बढ़ा लेगा। जो सी ये कूलिंग कैपेसिटी सिंपल है वो है five point twenty eight means five thousand two hundred eighty watts. अगर गर्मी बढ़ती है ये कूलिंग कैपेसिटी बढ़ा के अपनी सिक्स थाउजेंड वॉट्स पे चले जाएगा। अगर आपके मिनिमम कूलिंग कैपेसिटी है वो है वन थाउजेंड वाट, जो कि बहुत ही बढ़िया है।
अगर आप इसके बी टी ओ चेक करेंगे वो है twenty thousand four hundred seventeen B T U और मिनिमम है three thousand four hundred twelve. हम गलती ये करते हैं कि हम इसके मैक्सिमम बी टी ओ तो चेक कर लेते हैं, हमें मिनिमम बी टी ओ भी देखने चाहिए, जिसका ये बेनिफिट है कि हमें पता चल जाए कि हमारा एसी मिनिमम कितने वोट पे जाएगा। अगर आपका एसी इतने B T U twenty thousand four hundred seventy two B T U पे जाता है तो इसकी कंजप्शन जाएगी सेवनटीन हंड्रेड what. अगर ये minimum three thousand four hundred twelve B T U में जाता है तो ये सिर्फ टू हंड्रेड वॉट्स लेगा, जो कि एक एसी के लिए बहुत ही ज़्यादा कम है। ये machine F T K F fifty बहुत ही एडवांस डिज़ाइन की हुई मशीन है Daikin की तरफ से। अगर ये five thousand two hundred eighty watts पे वर्क करेगा तो ये सिर्फ ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी वॉट्स लेगा। अगर two thousand six hundred forty watt पे चलेगा तो सिर्फ four hundred fifty watt consumption करेगा आपकी। अगर आपके इसके मैक्सिमम एम्पेयर चेक करें तो फोर फाइव पॉइंट एट है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एनुअल पावर कंजप्शन जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ वो है सेवन सिक्सटी सेवन। इसमें आपको थ्री डी एयर फ्लो का भी ऑप्शन मिलता है। ये देखिए, अगर आप इसके इंडोर की वेट की बात करेंगे वो है इलेवन के जी। अगर आप इसके आउटडोर की वेट की बात करेंगे वो है थर्टी नाइन के जी की। वो इसका मतलब ये है कि आपकी मशीन बहुत ही हैवी डिज़ाइन की हुई है। अगर हम इसके आउटडोर की बात करें तो ये डबल रो कॉयल में डिज़ाइन की गई है Daikin की। इसका ये बेनिफिट है डबल रो कॉयल का कि अगर बाहर आपकी हीट बढ़ती है, अगर टेम्परेचर बढ़ता है, इसकी कूलिंग कैपेसिटी नहीं कम होगी, इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रहेगी। आपका कंप्रेसर डबल लेयर में ढका हुआ है फॉर क्वाइट ऑपरेशन। जितना ही अच्छी तरीके से कोटेड होगा उतना ही आपके कंप्रेसर की नॉइज़ कम होगी। आपकी पी सी बी बहुत ही अच्छी तरीके से लगा रखी है Daikin ने। ये इसका हीटिंग सिंक है कि इसमें पानी जैसे मर्जी है, पानी आने का खतरा नहीं है। ये देखिए, हमारे पास सारे ही मॉडल्स हैं अवेलेबल। ये देखिए, अगर आपके एरिया में फ्लक्चुएशन ज़्यादा होती है तो आपको स्टेबलाइज़र लगा लेना चाहिए। ये we guard का लेटेस्ट मॉडल है। ये स्पेशल इन्वर्टर air conditioner के लिए डिज़ाइन किया हुआ है और इसकी लुक भी बहुत बढ़िया है। ये डिजिटल स्टेबलाइज़र है, one fifty to two eighty तक वर्क करता है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले आएगी जो कि हिडन डिस्प्ले है इसमें। ये आपके एसी की लुक को और भी बढ़ा देता है। ये देखिए कितना ही अच्छा लग रहा है ये लगा हुआ। Daikin का विंडो एसी। हमारे पास आपको एयर प्योरीफायर भी अवेलेबल है Daikin का, floor standing type, split A C, cassette type, ductable A C, V R V and chiller तक अवेलेबल है। अगर आपको किसी और भी ब्रांड की वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मैं आपको उसी मॉडल की वीडियो बना के दे दूंगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों को शेयर कीजिए। ये मेरे फादर बैठे, हेलो कर दो।
हाय बच्चा।